मेहनत भी बचेगी और गैस भी बचेगी अगर ये तरीका अपनाओगे दोस्तों। राधे राधे। तो जब भी इस तरह मैं काफ़ी दिनों से ये तरीका अपना रही हूँ, यानी कि दाल, चावल और सब्ज़ी, बाकी की चीज़ें सब मैं एक ही बार में एक ही कुकर में बना लेती हूँ। तो आज मैं दाल बना रही हूँ तो इसके लिए मैंने यहाँ पे देखो दाल भिगो के रखी है। ये पंचमेल दाल है, यानी इसमें पाँचों तरीके की दाल मिक्स है। अरहर की दाल, सिर्फ अरहर की दाल खाने से गैस की प्रॉब्लम हो जाती है, थोड़ी सी गैस बनने लगती है, इसलिए पंचमेल दाल यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पर आधा कप दाल को मैंने भिगोया था दस मिनट के लिए पानी में और इसे अब धो लिया है। अब हमें प्रेशर कुकर चाहिए, तो मैंने यहाँ पे साढ़े तीन लीटर का प्रेशर कुकर लिया हुआ है। अगर आपको ज़्यादा चीज़ें बनानी है, डिपेंड करता है आप कितने लोगों के लिए बना रहे हो, उसी हिसाब से छोटा बड़ा कुकर भी चलेगा। मैं यहाँ दो से तीन लोगों के लिए बना रही हूँ। अब मुझे ये कच्चे आम वाली जो दाल होती है ना, गर्मियों में ही स्पेशली खाई जाती है, तभी आम आ रहे होते हैं तो बहुत अच्छी लगती है, इसलिए मैंने इसमें कुछ आम भी डाल दिए हैं। तो आम थोड़ा पका हुआ है इसलिए ज़्यादा डाला है, अगर कच्चा आम यूज़ कर रहे हो तो कम ही डालना। तो इसमें एक चम्मच नमक डाल देंगे और इसी के साथ ही साथ में इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे, एक चम्मच के जितना तेल, या फिर आप घी का भी यूज़ कर सकते हो। और फिर हम इसमें हल्दी डालेंगे और वही हल्दी, नमक, तेल और पानी डाल देंगे। तो आप एक बार ये तरीका ज़रूर अपना के देखिए। कुछ दिनों पहले ये काफ़ी सारे वीडियो वायरल हो रहे थे कि प्रयागराज में किस तरीके से वहाँ के जो स्टूडेंट्स हैं वो खाना बनाते हैं, बट ये मैं काफ़ी टाइम से इस तरीके से बना रही हूँ। तो मतलब जैसे हम कम ही हैं, यानी कि हम दो लोग ही हैं, मैं और मेरे हस्बैंड, तो मैक्सिमम टाइम ये रहता है कि अब बार बार क्या ही बनाओ कुकर में, यानी एक ही बार फिर उसमें चावल बनाओ, फिर सब्ज़ी के लिए आलू उबालो या कुछ और भी चाहिए, दाल बनाना है, तो सब कुछ बहुत सारा प्रेशर कुकर का यूज़ एक बार में हम इस तरीके से कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे देखो दाल का तीन से चार गुना पानी डाल दिया है। और अब क्या करूँगी, अब हमें चावल बनाना है रहता है, तो चावल को भी मैं धो लूँगी। अब देखो अगर वैसे रहेगा तो या तो आप दो कुकर चढ़ाओगे या फिर आप जो है पहले दाल पकाओगे, फिर कुकर को धुलोगे, फिर चावल पकाओगे। तो मैं यहाँ पे इस तरीके से एक बर्तन लिया है, इसमें एक कटोरी के लगभग चावल ले लिए हैं। अब चावलों को हमने अच्छे से धुल लेना है, पहले तो पानी से खूब बढ़िया तरीके से। और क्योंकि दाल को पकने में थोड़ा टाइम लगता है, चावल जल्दी पक जाता है, इसलिए दाल जब भी बनाओ आप उसे दस पंद्रह मिनट के लिए पानी में भिगो के ज़रूर रख दो। भिगो देने से दाल वैसे भी जल्दी तो बनती है, साथ ही साथ वो जब आप खाते हो ना तो डाइजेस्ट भी बहुत अच्छे से होती है। तो चावलों को यहाँ पे धुल लेंगे। जिस हिसाब से आप चावल में पानी डालते हो, जितना पानी आपको लगता है कि इसमें बस उतना ही पानी डालना है, जैसे नॉर्मल आप बनाते हो। हाँ, थोड़ा बहुत पानी इसमें ज़्यादा भी हो जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। अब आपको कोई एक ऐसा बर्तन चाहिए जो आपके कुकर के अंदर अच्छे से फिट हो जाता हो, जैसे कि कोई लोटा या कोई इस तरीके का बर्तन, कटोरा वगैरह। तो अब मैंने इसमें कटोरा रख दिया है और पानी हमेशा बाद में डालो। पानी भर के अगर आप चावल में पानी डाल के डालोगे ना तो हो सकता है कि रखने में प्रॉब्लम हो कुकर के अंदर।
तो अब इसमें पानी डाल देंगे चावलों में और एक आपको प्लेट चाहिए, थोड़ी भारी प्लेट होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा हल्की प्लेट। अगर बहुत ज़्यादा हल्की प्लेट है ना तो आप प्लेट के ऊपर कोई वज़न रख दें, कुछ भी पत्थर का टुकड़ा हो, कुछ भी ऐसा भारी हो, अदरक कूटने वाला हो तो वो आप रख दें। यहाँ पर अब मैं प्लेट से कवर करूँगी। अब देखो दाल भी हो गई, चावल भी हो गए। अब मुझे बनाना है आम पन्ना, तो मैंने यहाँ पे कच्चे आम रख दिए हैं क्योंकि इनको भी उबालना पड़ेगा। और आप टेंशन ना लीजिए, ना तो दाल चावल में आएगी, ना चावल दाल में जाएँगे, ना ही आम में कुछ दाल आएगी, ना ही आम नीचे जाएँगे, कुछ नहीं होगा। और देखो अगर थोड़ा बहुत चोखा बनाना है या सब्ज़ी बनानी है तो आप इसी में से दो तीन आलू भी रख सकते हो साथ में। तो आज मुझे आलू की ज़रूरत नहीं है, इसलिए मैं सिर्फ़ और सिर्फ आम को ही यहाँ पे बॉईल कर रही हूँ। अदरवाइज़ आप चार चीज़ें इसमें तैयार कर सकते हो। अब बस फ्लेम हम अपनी वही मीडियम कर देंगे। मीडियम फ्लेम में तीन सीटी लगाएँगे। फ्लेम को हाई मत करना। हाई फ्लेम में क्या रहता है, दाल बहुत ज़्यादा ऊपर तक आ जाती है। यहाँ पर देखो आम अच्छे से हो गए हैं। अब आपको मैं तरीका बताती हूँ किस तरीके से। आपने सबसे पहले जो भी आलू और जो चीज़ आपने ऊपर बॉईल करने के लिए रखी हुई है तो उसे आप सबसे पहले इस तरीके से चम्मच से हटा लो। अब इसके बाद में जो प्लेट का पानी है, क्योंकि ये आम का पानी है इसलिए मैंने इस तरीके से हटाया है कि पानी उसमें ना गिरे। अगर आम नहीं होते तो फिर पानी आप उसमें गिरा भी सकते हो। और अब हमने चावल को हटा लिया है और इधर देखो दाल भी बहुत ही बढ़िया तरीके से पक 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 गई है। तो बहुत ही ज़्यादा मतलब ये सुपर फास्ट तरीका है एकदम। अब आप चाहें तो जीरा वगैरह का तड़का लगा सकते हैं, वैसे आम वाली दाल में तड़का नहीं लगाया जाता है। और आपकी कितनी सारी चीज़ें एक साथ तैयार हो जाएँगी। तो आप मान लीजिए कि दस मिनट में आपकी दाल बनेगी, उतनी देर में आप रोटी बना लोगे और ऐसे करके आप चार से पाँच चीज़ें तैयार कर सकते हो आधे घंटे के अंदर अंदर।